पिछले 200 सालों में रेल्वे ने पूरी दुनिया में अपना जाल बिछाया है आज हम रेल्वे के बिना जीने की सोच भी नहीं सकते वहाँ पर दुनिया के किसी भी ट्रेन ड्राइवर को भीज़ दो तो उसके रॉंटे खड़े हो जाएंगे इंदिया से लेकर जपैन तक परू से लेकर फिलिपीन्स तक सबसे मुश्किल हलातों में सबसे शांदार एंजीनियरिंग ये रेल्वे एंजीनियरिंग की बहुत बड़ी अचीवमेंट थी हाइटेक से लेकर होम मेट तक पहले लेफ्ट पाउं और फिर राइट पाउं से करना है इंक्रेडिबल जोर्नीज एन एक्स्ट्रॉडिनरी लाइज आईए देखते हैं दुनिया की दसे एक्स्ट्रीम रिल्वीज नमबर नौ पर है परू ट्रेन चलाने के लिए इससे ज्यादा खतरनाग जगए और कोई नहीं हो सकती पहाड के किनारे पर जमीन से लबभग पाँच किलोमेटर उपर उस ट्रेन को ड्राइव करना जिसमें हजारों टन मेटल्स लदा हो अगर यहाँ पर एक्सिरिंट हो जाए तो क्लिफ से नीचे गिरने का माउंटन से नीचे गिरने का खत्रा हो जाएगा इसके लिए कंट्रोल और उससे भी ज्यादा हिम्मत की जरूरत होती है यहाँ पर दुनिया के किसी भी ट्रेन ड्राइवर को भीज़ दो तो उसके रॉंटे खड़े हो जाएंगे इस चखा को देखकर दो फेरोखेरियल सेंट्रल एंडीनो दुनिया का सबसे खतरनाक धलान वाला ट्रैक द्यालति प्लान पुरू एक खुला मैदानी इलाका जहां पर बिछा हुआ है दुनिया का सबसे उंचा रेल्वे ट्रैक ये ट्रेन दो हजार चारसो पचास टन लेट, जिंक और सिल्वर से लदी हुई है जिसे देश की सबसे बड़ी माइन से लाया गया है इसे एक बेहद ही खतरनाक सफर पर निकलना है जो इसे एंडीस के उपर मौजूद माइन से दुनिया के सबसे धलान वाले ट्रैक से होते हुए कोस्ट तक ले जाएगा अपने सबसे उंचे पॉइंट से ये लगभग 112 किलोमेटर के फासले में 13,000 फुट नीचे पहुँचती है ये भायानक धलान इस सफर को और भी ज्यादा खतरनाक बना दीती है आम तोर पर अगर किसी फ्रेट ट्रेन को सुरक्षित तरीके से इतनी नीचे तक पहुचना हो तो वो इससे दुगना फासला तै करती है इसे 1870 में 10,000 लोगों ने बनाया था ये 19th century के सबसे ambitious रेल बिल्डिंग प्रॉजेक्ट में से एक था ये रेलवे इंसानों की सबसे बड़ी engineering achievements में से एक है ये personally मुझसे जुडा है क्योंकि मेरे ancestor हेंडरी मेग्स इसे बनाने वाले engineers में शामिल थे ये आइडिया वाकी कमाल है कि सबसे उचे पहाड़ी इलाकों में इस तरह की rail lines को बिचाया जाए वो भी 19th century में ये वाकी में कमाल है वो engineers सच में काबले तारीफ हैं जिन्होंने वहाँ पर railway track बिचा दिया जहां पर सड़के तक नहीं थी चत्तानों के सामने से पहड़ों के अंदर से घाटियों के ऊपर से वो track को बिचाते रहे और आज तब के बने धलान वाले track पर माल से भरी भारी trains को चलाने का काम सिर्फ डैनियल गार्सिया जैसे skill drivers ही कर सकते हैं इस train को ढ़लान से नीचे ले जाने के लिए बहुत हिम्मत चाहिए बहुत होसला चाहिए और साथ ही आपका पूरा focus चाहिए क्योंकि अगर आपका थोड़ा सा भी ध्यान भटके तो आपकी जान जा सकती है लेकिन डैनियल सिर्फ पुराने पत्थर नहीं लेकर जा रहे हैं इनके पीछे के वैगन्स में लेड भरा है यहाँ signals और safety barriers ना के बराबर हैं जिससे risk और बढ़ जाता है इसलिए यहाँ पर सबसे जरूरी होता है train को control में रखना एक कार को ढ़लान पर ड्राइव करने की बात अलग होती है पर train का वजन बहुत जादा होता है जरा सोचिए धाई हजार टन भारी माल यह जो पीछे भारी सामान होता है यह engine को आगे धकेलता है यह पूरा सफर brakes का खेल होता है और इसमें होती है चार तरहे की brakes और साथ ही इनके पास होता है एक 3900 होर्स पावर का डीजल एंजिन जो अपनी पावर से भारी वैगन्स को पीछे रोक के रखता है ज्यादा धीरे होने पर brakes चल भी सकती है ज्यादा तेज होने पर train पटरी से उतर सकती है पर ये रेलवे परूवियन एकॉनमी की जान है जो मिनरल्स ये ले जाते हैं वो परू के एक्सपोर्ट्स का 60% हिस्सा है और इसलिए ये जरूरी होता है कि हर ट्रिक में ज्यादा से ज्यादा माल ले जाएं और ज्यादा वजन का मतलब डैनियल के लिए ज्यादा खत्रा और इनकी वाइफ के लिए ज्यादा चिंता बंद्रह घंटों के लंबे और दिल दहला देने वाले सफर के बाद ये ट्रेन आखिरकार अपने कीमती माल के साथ पहाड के नीचे पहुँच चुकी है जो कि डैनियल की फैमिली के लिए खुशखबरी है नमबर आठ पर है न्यू यॉक सिटी के बिलकुल बीच में मौझूद दुनिया का सबसे बड़ा सीक्रेट मैनहाटन और इसके बीच है एक बेहद ही मशहूर रेल्वे स्टेशन ग्रांड सेंट्रल इसके नीचे छपा है एक गहरा रास एक ऐसा रेल्वे ट्रैक जो ग्रिट पर नहीं है जहां पर हम इस वक्त हैं ये ट्रैक और प्लैटफोर्म एरिया है ये कुछ भी एग्जिस्ट नहीं करता है इसकी लोकेशन के बारे में सिर्फ कुछी लोग जानते हैं ज़रा सोचिए स्टेशन के नीचे एक सीक्रिट प्लैटफोर्म लगता है जेम्स बॉन्ड मूवी का कोई सीन है ये दुनिया का सबसे बड़ा रेल्वे स्टेशन है 44 प्लैटफोर्म्स 67 ट्रैक्स और हर रोज साड़े 7 लाख लोगों का आना जाना Grand Central Terminal बिजिएस्ट रेल्वे स्टेशन में से एक है सिर्फ United States में ही नहीं बलकि पूरी दुनिया में ये हमारा Command Center है यहां सब कुछ कंट्रोल होता है आप मानेंगे नहीं हम हर 45 सेकेंड में प्लैटफोर्म से एक ट्रेन चलाते हैं दो मिनट और आपकी ट्रेन गैरा बच कर चार मिनट पर 108 ट्राक स्टामफर्ड लाइन पर आएगी इंफोमेशन डेस्ट पर स्टाफ हर एक घंते में एक हजार सवालों के जवाब देता है बहुत काम होता है पर हमें अच्छा लगता है चलिए अब हम चलते हैं नमबर साथ के लिए एजिया फाइलेंड दो वर्ल्स स्ट्रेंजेस्ट सुभा के नौ बच कर चालीस मिनट हुए हैं बैंकॉक में और यह है ट्रेन नमबर फोर्ट्री एट वन के ड्राइवर इनका काम इस ट्रेन को मैक लॉंक स्टेशन तक पहुंचाना बहराल मैक लॉंक में लोकल मार्केट अपने पूरे शबाब पर है जिरत सिसकॉन ने खरीदा है थोड़ा सीफू जिसके लिए ये मार्केट फेमस है पासी में वॉनिडा पिन्टॉंक भी अपने काम में लगी हुई है बहुत से लोग यहां ताजी सबजियां, मसाले और फल खरीदने आते हैं ये एक टिपिकल थाई मार्केट लगती है पर यहां एक प्रॉब्लम है कि ये मार्केट रेल्वे ट्रैक पर है और सिर्फ पांच मिनिट में गुजरने वाली है इस ट्रैक पर ट्रैन नमबर 4381 और वो ठीक उस जगह से गुजरेगी जहां पर खरीदारी कर रही हैं जिरट और वानिटा ऐसा पागलपन मैंने पूरी दुनिया में कहीं नहीं देखा लोगों से भरे बाजार के तरफ बढ़ती हुई एक ट्रैन ना जाने अब क्या होगा मैकलां मारकेट के दुकानदार यहां से हटने को बिलकुल तयार में क्योंकि इने यहां पर बहुत वक्त हो चुका है मेरी फैमिलियां सबसे पहले आई थी उसके बाद यह दुकान शुरू की मेरे डैड ने और अब मैं संभाल रहा हूँ यह मारकेट 30 साल पुराना है मैं भी तभी से सवान बेच रही हूँ पर रेलवे यहां पर उससे भी पहले से है रेलवे को तो 100 साल से भी जादा हो गए यहां पर ट्रेन नमबर 4381 पास आ रही है सिर्फ 3 मिनिट बचे हैं लेकिन यहां किसी को कोई फर्क नहीं पढ़ रहा हमारा रोस का काम है हमें टाइम मालूम है और जब सर्फ कुछी सेकंड्स रह जाते हैं मारकेट के स्टॉल्स रेट सी की तरह एक दूसरे से दूर होने लगते हैं ट्रैक एकदम साफ नजर आने लगता है और लोकल्स इसे टाला ड्राउं पुप या दो अम्ब्रेला पुल दाउन मारकेट कहते हैं मुझे वहां के दुकानदारों और खरीदारों का तरीका बहुत अजीब और अच्छा लगता है उनके लिए ये बहुत ही आमसी बात है उनके लिए ट्रेन आने में अभी सिर्फ 15 सेकंड्स बचे हैं और वो बिलकुल परवाह नहीं करते अपना सामान उठाया, पैसे दिया और ट्रेन के आने से ठीक पहले वो वहां से हट जाते है ट्रेन्स दिन में आठ बार इन स्टॉल्स को लगभग छू कर निकलती है और ट्रेन के जाते ही ट्रैक फिर से ढख जाता है स्टॉल्स अपनी जगह वापस आ जाते हैं और चीजों को खरीदने बेचने का सिल्फलाब फिर शुरू हो जाता है मैंने दुनिया में बहुत अजीब अजीब तरह की ट्रेन्स को देखा है पर इस जगह की बात ही कुछ और है फॉर्नर्स को ये जगह अजीब लगती है पर मुझे नहीं क्योंकि मुझे तो यहां रहने की आदत हो गई है मैं कभी भी इस इलाकी से बाहर नहीं गई हूँ पर मुझे नहीं लगता है कि इसमें कुछ भी अजीब है नॉमल है ये भई अजीब का तो पता नहीं लेकिन ना ये ट्रेन्स रुखने वाली हैं और ना ये दुकानदार जुखने वाले हैं अब नमर छे के लिए हम दुनिया की सबसे भरी हुई ट्रेन में चड़ने के लिए इंडिया जा रहे हैं थाइलेंड में लोग ट्रेन की आने पर रास्ता छोड़ देते हैं लेकिन यहां ट्रेन से चिपक जाते हैं पैसेंजर्स ज्यादा और जग है कम नतीजा इन्हें हर रोज अपनी जान पर खेल कर काम पर कौशना पड़ता है अंडिया की ट्रेन्स में इतनी भीड होती है कि आप सोच भी नहीं सकते लोग छोटी से छोटी चीज़ को पकड़ कर लटक जाते हैं चट पर चड़ जाते हैं अजीब सा नजारा होता है और इसी वज़े से हर रोज लगभग 40 लोगों की जान जाती है दिल्ली की ट्रेन्स दुनिया का सबसे भीड भाड़ वाला सफर दिल्ली सुभा के 8 बज़े हैं ये दुनिया के सबसे भीड वाले शहरों में से एक है और सभी को अपने काम पर पहुँचने की जल्दी है यहां से 25 किलोमेटर की दूरी पर है नोली गहरी धुन का मतलब होता है ट्रेन की आने में देल और इस वज़े से प्लैट्फॉर्म पर हजारों की तादाद में पैसेंजर्स इकटे हो जाते कवीता कुमारी को यहां से ट्रीन्स पकड़ते हुए 10 साल हो चुके है हफते में 6 दिन इन्हें यहां अपनी हिम्मत दिखानी पड़ती है क्योंकि दिल्ली में प्लैट्फॉर्म्स पर भी खत्रा होता है कुल्दीप कुमार और इनके दोस्त रमेश को भी दिल्ली में अपने काम पर पहुँचना है कुल्दीप एक वाय फैक्टरी में वाइंडर का काम करते हैं और रमेश का एक फ्रूट स्टॉल है आखिर कार डेड़ घंटे की देरी के बाद एक ट्रेन आती है इस लाइन पर नोली से पहले सिर्फ तीन स्टॉपस हैं फिर भी ट्रेन पूरी तरह भरी हुई है और ट्रेन के रुकते ही ट्रेन में चड़ने का मुकाबला शुरू हो जाता है आखिर कार कविता ने रहत की सांस ली क्योंकि वो लेडीज कोच में चड़ने में काम्याब रही जब भीड का फायदा उठा कर लेडीज के साथ बत्तमीजी के बहुत सारे मामले सामने आने लगे तो ट्रेन कंपनी ने इस तरह के कोचिस को तयार किया अब लेडीज तो जैसे तैसे लेडीज कोच में चड़ जाती हैं लेकिन कुल्दीप और रमेश की मुश्किलों का क्या इन्हें अपनाना होगा कोई और तरीका ये कोशिश करेंगे ट्रेन की छट पर चड़ने की लेकिन इस ट्रेन में एक इंच भी जगए नहीं है अब इनके पास अगली ट्रेन का इंतिजार करने के सिवा और कोई चारण है क्योंकि किसी भी और तरीके से सफर करना बहुत महंगा पड़ता है बहुत कुछ समान लाएं ट्रेन्स इस शहर की लाइफ लाइफ लाइन है इंडिया में पैसेंजर ट्रेन्स की बहुत जादा एहमियत है इंडिया एक हाईली पॉपुलेटड कांट्री है और अपने बेसिक ट्रांसपोर्ट के लिए अपने रेलवे नेटवर्क पर काफी डिपेंड करता है ये ट्रेन्स लाखों लोगों को उनकी मंजिल तक पहुँचाती है पर अब ये नेटवर्क अपने ब्रेकिंग पॉइंट पर पहुँच चुका है बहुत सी जगों पर अब भी पुराना सिस्टम लगा है और मुसाफिरों की संख्या हर साल बढ़ती जा रही है जो अगली ट्रेन आई वो भी खचा-कच भरी हुई है लेकिन इस बार कुल्दीप और रमेश को इस पर किसी भी हाल में चड़ना ही होगा जब मैं घड़ से चलता हूँ तो मेरे दिमाग में सिर्फ एकी बात रहती है मुझे जहां जाना अपनी शोग तक मुझे पहुचना है इस बार इन्हें छट पर चड़ने से कोई नहीं रोप पाएगा ये सफर कमजोर दिलवालों के लिए नहीं है ट्रेन के बाहर लटकना ये तो पागलपन ही कहा जाएगा आपका हाथ फिसला नहीं कि आपकी जिन्दगी खतम हो जाएगी बहुत सारे लोग इंडिया में इसी तरह से मरते है छट पे खड़े होना सफर को थोड़ा मज़ेदार लेकिन बहुत ज्यादा खतरनाक बना देता है तो आखिरकार कुल्दी, रवीश और कविता अपने काम पर पहुँच गए है देर सही सही लेकिन सही सलामत कुछ ही देर बाद एक और ट्रेन आएगी और इंडियन रेन्वे नेटवर्क, दुनिया की सबसे ओवर क्राउड़िट ट्रेन्स, मुसाफिनों को उनकी मंजिल तक पहुँचाती रहेंगी स्विस एल्प्स में ये है ट्रेन वर्सिस स्नो यहाँ पर ट्रेन चलाने का मतलब होता है लगातार कुदरत से मुकाबला करना पिछले सौ सालों में स्विस इंजिनियर्स ने ऐसी हैरत अंगेज मशीने बनाई हैं जिन से ट्रेन्स हर मासम में चल पाती हैं यह हैं उनकी सबसे नई बेमिसाल स्नो फाइटिंग ट्रेन्स यू समझे कि आपके हों स्नो ब्लोवर को सौ गुना बड़ा करतिया गया है दबर्नीन अलाइब खतरनाथ बर्फ का असरदार सल्यूशन यहां पर एक बेमिसाल रेल्वी है जो स्कियर्ज और टूरिस्क्स को स्की रेजॉर्ट्स तक पहुंचाता है 245 बर्नीना लाइन ट्रेन की कंड़क्टर है वेरा लिन निकलास मैं इस रेल बोर्ट पर साथ सालों से काम कर रही हूँ मुझे मेरा काम बहुत अच्छा लगता है बहुत एक्साइटिंग है बर्नीना लाइन इतली के टिरानों से शुरू होती है और यॉरप के सबसे उंचे पहाड उतर जाती है यहाँ पर सर्दियों में 700 मीटर से उपर जमीन पर बर्फ जम जाती है यह लाइन 2250 मीटर की उचाई तक पहुँचती है और सेन्मरिट्स की स्कीर रिजॉर्ट पर जाकर खत्म होती है लोग यहाँ इस बर्फ के लिए ही आते हैं पर यह वेरा लेन और इनके ट्रेन के लिए मुसीबत है हमें लगता है कि ट्रेन बर्फ को धकेलते हुए आगे बढ़ती होगे पर ऐसा नहीं होता बर्फ धीरे धीरे एंजिन के आगे जमा होती जाती है और इतनी भारी हो जाती है कि फिर एंजिन ट्रेन को आगे नहीं धकेल पाता और उस बर्फ को हटाना जरूरी होता है यह जगा यॉरप का हाइएस पास है और यॉरप के सबसे ज़्यादा बर्फ वीले इलाकों में से एक है पिछले सौ सालों से स्विस ने इस रेल्वे को चला रखा है तोक्यो, सुपब जात बर्फ जे लाकों लोग शहर में आते हैं दुनिया के इस सबसे बड़े शहर में ही दुनिया का सबसे बिजी रेल्वे स्टेशन भी है इन आती है आप जैपनी इस ट्रेन को देखकर अपनी घड़ी सेट कर सकते हैं अगर वो पांच सेकेंड लेट हो तो हैरानी की बात होगी ऐसा कभी नहीं होता पर यहां भी एक प्रॉब्लम है जब ट्रेन्स आती हैं तो वो पहले से ही भरी होती है पर अगर आपको अपने ऑफिस टाइम पर पहुचना है तो अभी चड़ना तो पड़े गई इससे कोई फाइदा नहीं होता है अगर आप सोचते हैं कि इसे छोड़ देता हूँ और अग्ली ट्रेन में चला जाओंगा अग्ली भी इस तरह से भर कर आने वाली है मतलब कि कोई और तरीका ही नहीं है अब यहां जितनी ट्रेन्स चल रही हैं उससे ज्यादा नहीं चलाई जा सकती तो जैपनीज ने इसका एक एक स्ट्रीम सलूशन ढूंदा है यहां पर सबसे ज्यादा जरूरी होता है टाइम टेबल को फॉलो करना और इसके लिए कुछ लोगों की हेल्प भी ली जाती है जिन्होंने वाइट गलव्स पहने होते हैं वो पैसेंजर्स को धका देकर ट्रेन्स के अंदर डालते हैं ताकि डोर्स बंद हो सके और ट्रेन्स आगे बढ़ सके जो भी हो ये सिस्टम कामियाब है हर रोज लाखों पैसेंजर्स सही टाइम पर अपने आफिस पहुँचते हैं झाल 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 ये है वर्ल्स मोस्ट एक्स्पूस्ट कुछ जगे ऐसी होती हैं जहाँ पर रेल्वे ट्रैक्स बिचाना अच्छा एडिया नहीं होता जैसे की लहरों से भरे समुद्र के बीच ये सोचकर हैरानी होती है कि ये रेल ब्रिज अभी तक टिका कैसे हुआ है इस रेल रोड में इतनी जादा मुसीबते जेली हैं कि आप इसके बारे में सोच भी नहीं सकते इस ट्रैक्स का सबसे खतरनाक दुश्मन है इंडियन ओशिन ऐसे ट्रैक्स पर कोई ट्रेन अगर पट्री से उतर जाए तो बचने की उम्मीद ना के बराबर होगी ये एक चमतकार ही है कि ये अभी तक खड़ा कैसे है पामबन ब्रिज दो वर्ल्स मोस्ट एक्स्पोज़ रेलवे साउथ हिंटिया चैनने से जरा सा साउथ में पामबन ब्रिज और तबाही के बीच खड़ी है ये मेंटिनेंस टी इनका मेशन चाहे कुछ भी हो जाए प्रिज से ट्रीन्स गुजरती रहनी चाहिए ये अपने काम पर जा रहे हैं कई सो मीटर अंदर समुद्र के बीच में सिर्फ एक मीटर चौड़ा और लगभग धाई किलोमीटर लंबा ये रेलवे ट्रैक पैसिंजर्स और सामान को रामेश्वरम आईलेंड और में लेंड के बीच लाता ले जाता है इसके नीचे बहता है इंडियन उशन इसकी पॉजिशन ऐसी है कि पामवन ब्रिज और इस पर काम करने वाले लोगों पर हमेशा खत्रमन राता रहता है ना सेफ्टी बैरियर्स ना रूप्स और ना ही लाइफ जैकेट्स एजे अशोख कुमार इन हालातों में यहां हर रोज काम करते हैं यहां किसी तरह की गलती की कोई गुणजाश नहीं है इस ट्रैक पर काम करना बहुत मुश्किल होता है थोड़ा सा पैर फिसला और 100% डेथ हवा भी बहुत जोर की चलती है कई लोग मर चुके हैं यहां पर इस तरह बहुत गहरा है यह पानी जो भी इसमें गिरता है वो मर जाता है क्योंकि हवा बॉड़ी को समुंदर की तरफ धकेलती है इस लोहे के ब्रिज का सबसे बड़ा दुश्मन है जंग इसको बहुत कुछ हिलना पड़ता है तेज हवाएं, लहरें, सौर्ट वाटर, एर पल्यूशन हाईली करसिव एलिमेंट्स इसलिए इसे ठीक रखने के लिए बहुत ज़ादा मेंटेनेंस की जरूरत पड़ती है इसको जंग से बचाने के लिए अशोक हर रोज इस ट्रैक के सबसे ज़्यादा जंग वाले हिस्से को उखाड़ते हैं और पेंट से सील कर देते हैं लेकिन यहाँ पर इने सिर्फ अपना पैर फिसलने की चिंटा ही नहीं होती क्योंकि जिस वक्त ये क्रू यहाँ पर काम कर रहा होता है इस पर से ट्रेंस गुजरती रहती है और उस वक्त सबसे पास वाला सेफटी प्लैटफॉर्म तीस मीटर की दूरी पर हो सकता है ये इंडिन रिल्वी सिस्टम के इतिहास की एक बेहद एहम कड़ी है और इसलिए इतनी कोशिश की जाती है इसको ठीक रखने की और अगर कुछ हो जाए तो इसे रिपेयर करने की भी लेकिन ये मेंटेनिंस टीम ज्यादा कुछ नहीं कर पाती जब कुदरत अपना असली रंग दिखाती है क्योंकि ये है एक साइकलोन कंट्री और जब कोई साइकलोन समुद्र में उठता है तो लोकल्स सिर्फ ये दूआ कर सकते हैं कि इस ब्रिज को कुछ नहो एस केलेसेलवम को याद है कि 22 दिसंबर 1964 को क्या हुआ था जब एक साइकलोन आया था ये आधी रात की बात है बहुत तेज हवा चलने लगी सब लोग अपने अपने घरों में घुज गए और दरवाजे बंद करके अंदर ही बैठ गए फिर अचानक घरों की छटे उड़ने लगी और पाम के पेट गिरने लगे और कुछ भी नहीं बचा अगली सुबह गाउवाले ये देखने निकले कि कितना नुकसान हुआ है सुबह छे बजे जब सबने देखा क्या हुआ है तो साफ पता चल रहा था ब्रिज को बहुत ज़ादा नुकसान पहुचा है ब्रिज तूट कर समुद्र के पानी में गिरा हुआ था सिर्फ पिलर ही साबुत बचे थे उसके बागी सब डूब गया था ये ब्रिज जो 1914 से यहां था अब तूट चुका था ये बात सच है कि बहुत से गाओं में भी भारी तबाही मची थी पर इसके बावजूद सबसे पहले इस ब्रिज को बनाया गया हैरानी की बात है कि सिर्फ 46 दिनों में पुराने ब्रिज के बचे हुए हिस्सों पर एक नया ब्रिज बना दिया गया जिनोंने ये ब्रिज बनाया था आज उनकी नेक्स्ट जेनरेशन इसकी देखभाल कर रही है ये सच में काबिले तारीव की बात है कि ये रेलवे अभी इस्तिमाल होता है ये एक जबूत है इस बात का कि जिन इंजिनियर्स ने से बनवाया था वो सच में कमाल के लोग थे और जो इसे मेंटीन कर रहे हैं वो भी कुछ कम नहीं है आज का दिन अच्छा रहा कल ये फिर से यह वापस आएंगे और अपने इस खतरनाक काम में चुट जाएंगे